आज के इस lecture में हम लोग समझेंगे एक British English Romantic Poet की बायग्राफी को जिनका नाम है S.T. Coleridge S.T. Coleridge की बायग्राफी को हम अच्छी तरह से समझेंगे और सारे exam points को कि क्या उनकी बायग्राफी में important है जो हमें पढ़ना चाहिए और उनके कुछ works को जो उनके works हमें cover कर लेने चाहिए ये सारे detail में आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ ध्यान से सुनिएगा आपके exam point of view से बहुत important वीडियो होने वाला है तो सुरू करते हैं वीडियो को चलिए फिर सुरू से सुरू करते हैं ST college की biography को समझना देखे ST college के बारे में आपको ये तो पता चली गया है कि ST college romantic case से belong करते थे और एक lake poet थे अब ये lake poet ये lake school जो है इस term को किसने coin किया कौन कौन इस group में रखे जाते थे ये सारी detail में आप लोगों को आगे समझा हुआ ठीक है तो पहले हम ST college की biography को समझना इस्टार्ट कर देते हैं देखो college जो थे इनका पूरा नाम Samuel Taylor college था Samuel Taylor college इनका पूरा नाम था और इनका जनाम 21st October 1772 को हुआ था इनका जनाम 21st October 1772 को हुआ था और्टरे सेंट मेरी नाम की जगा पर डैवोन में थी और इंग्लैंड में इनका जनाम हुआ था अब इससे पता चलता है कि जब हम World Literature को पढ़ते हैं तो अलग-अलग देश के writers हम लोगों को पढ़ना पढ़ता है तो AST College British से बिलॉंग करते थे इसके अलावा इनके फादर की डेटेल को जान लेते हैं कि इनके फादर का क्या नाम था, क्या वो करते थे तो इनके फादर का नाम था John College John College इनके फादर का नाम था और ये एक प्रीष्ट थे और कहां पर प्रेष्ट थे, Scent Mary Church नाम था एक जिसके अंदर ये प्रेष्ट थे इसके अलावा इनके फादर हैड मास्टर भी थे और हैड मास्टर किस स्कूल के थे, King's School के हैड मास्टर थे और ये एक फ्री ग्रैमर स्कूल था जिसको Establish करा गया था किसके दोरा King Henry VIII के दोरा Establish करा गया था इसके अलावा इनके फादर John College जो थे इससे पहले वो एक Master थे Huge Squares School के अंदर ये एक Master थे उसके बाद ये Head Master बने Kings School के राइट बढ़ते हैं आगे अब इनकी मदर के बारे में जान लेते हैं जो Establish हैं उनकी मदर का नाम Ann Borden है अब आप लोगों को यहाँ पर William Wordsworth और Establish के जो Parents हैं वहाँ पर एक similarity देखने के लिए मिलेगी जो William Wordsworth के फादर का नाम था उनका नाम भी John था और उनकी मदर का नाम देखोगे William Wordsworth की तो उनका नाम भी Ann था ठीक है लेकिन उनके सरनेम अलग थे लेकिन First Name बिल्कुल सेम थे यह मैं आगे चलके बताऊँगा कि William Wordsworth कैसे ST College के साथ connect थे अब बात कर लेते हैं अपने Poet ST College के siblings की देखिए जो इनके फादर थे John Coleridge, John Coleridge की दो साथियां हुई थी, पहली साथी से उनने तीन बच्चे थे और दूसरी साथी मतलब उनकी second wife से उनने seven children थे जो Ann Borden थी अब total मिलकर 10 children हो गए, 10 बच्चे हो गए, हमारे writer ST Coleridge उनमें से सबसे youngest हैं, सबसे छोटे हमारे writer है ST Coleridge अब ST Coleridge के बारे में कुछ खास information जो आप लोगों को जान लेने चाहिए, कि ST Coleridge को बच्चपन से ही बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ रहा था एक Lordnam नाम की दवाई का इस्तिमाल वो किया करते थे, डॉक्टर स्लो और ये दवाई के अंदर ओपियम मिक्स होता था, मतलब की अफीम, अफीम मिक्स होता था, ये अफीम इसलिए मिक्स होता था, ताकि जो बोड़ी के पेन है, उनको reduce किया जा सके, उनको कम किया जा सके, तो धीरे धीरे करके, अभी तो ये अफीम जो है दवाई के रूप में स्टी कोलेज ले रहे थे, लेकिन जब इन्हें पता चला कि अफीम से जो मेरी बोड़ी का पेन है, वो थोड़ा सा कम होता है, तो ये ओपियम एडिक्ट बन गए, मतलब धीरे धीरे इन्होंने ओपिय ताजी जिनका नाम था जॉन कोलरिज उनकी डैथ हो गई, जॉन कोलरिज की डैथ हो गई और ये आठ साल के थे, अब करंसन ये आता है कि इनकी पढ़ाई कैसे चलेगी, इनकी फीस बगएरा कौन भरेगा, तो अब बात आती है कि इनकी पढ़ाई की पढ़ाई का हो, तो इ पर पढ़ा गया यहीं पर ST College ने अपनी poetry की writing की और study करने की सुरुवात करी Christ Hospital से ही अब Christ Hospital में इनकी मुलाकात होती है एक बहत्रीन romantic essayist से उनका नाम है Charles Lab इनसे इनकी मुलाकात Christ Hospital में ही होती है और ST College से बहुत ज्यादा प्रभावित हुए थे Charles Lab अब Charles Lab प्रभावित तो हुए लेकिन ये essayist बने poet नहीं बन पाए क्योंकि अपनी अपनी खोबी होती है हरी इनसान की इन्होंने ST College को follow तो किया लेकिन एक्छे poet नहीं बन पाए एना बहुत ज़्यादा inspired थे ST College से ये लेकिन एक essay की category में इनको रखा गया मैं अभी आगे चलके बताँगा आप लगों को इन दोनों ने यहाँ पर Charles Lab ने और ST College ने वर्जिल के works को study करना इस्टार्ट किया ताकि वो classical learning से अपनी learning को आगे बढ़ा चुके तो देखो Charles Lab ने अपना नाम essays में Prince of English essay में दर्ज करा लिया मतलब ये बहुत ही उंदा quality के essay लिखा करते थे अगर essay की बात की जाए तो इस list में पहले दो ही नाम आया करते थे सबसे पहले मिसैल डी मॉंटेंग का नाम आता था वो father of essay कहे जाते हैं उसके बाद Francis Bacon का नाम आता था जिने father of English essay कहा जाता है लेकिन Charles Lab पी पीछे नहीं रहे उन्होंने Prince of English essay की उपाधी मतल पूरी हो जाती है बात आती है college की तो इन्होंने Christ hospital से निकल कर Jesus College Cambridge University में admission लिया और यहां पर इन्होंने पढ़ाई 1791 से लेकर 1794 तक की इसके बाद इन्हें 1792 में brown gold medal से नवाजा गया क्योंकि इन्होंने slavery के उपर एक ode को लिखा है और ये ode जो है इनके लिए बहुत अच्छ साबित हुआ जिसकी वज़े से इन्हे brown gold medal दिया गया था इन दिसेंबर 1793 में college ने कुछ समय के लिए अपना नाम चेंज कर लिया था और सिलिया स्टॉमकिन केमबर बैंच इन्होंने अपना नाम रख लिया था अब इसके पीछे कई वज़े लगाई जा सकती हैं वो क्या कि 1793 में इनके उपर बहुत सारा करजा हो गया था क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि ये physically बहुत weak थे बहुत सारी बिमारी उन्हें गहरा हुआ था तो इन्हें पैसे की जोट परती रहती थी लोगों से इन्हो कर दिया था और ये अपनी आइडेंटिटी को छुपाने के लिए इन्होंने अपना नाम बदल लिया था ताकि इनकी ज़्यादा बेज़ती ना हो लेकिन बाद में ये नाम इनका बहुत कम समय के लिए रहा बाद में इन्होंने अपना नाम फिर से स्टी कोलिज रख लिया ठीक है अब यह जब जीजस कॉलिज में पढ़ते थे तो इनकी मुलाकात रोबर्ट साओदे से हुई और रोबर्ट साओदे के साथ ये बहुत ही अच्छे फ्रेंड बन गए इन्होंने एस्टी कॉलिज ने रोबर्ट साओदे के साथ मिलकर है ना चार्ल्स लेम के साथ मिलकर और और भी आगे भी दो-तिन नाम आएंगे उनके साथ मिलकर जो है बहुत अच्छे कोलाबरेशन वर्क लिखे कोलरीज और साओधे का जो कोलाबरेशन वर्क आया था उसका नाम है दा फालो प्रोफ स्पेयर यह एक प्ले है जो तीन एक्ट में लिखा गया था और 1794 में इसको पब्लिस करा गया था तो आप लोगों के सामने पहला कोलाबरेशन वर्क इनका दीख गया है और इसके बाद हमें लाइन से इनकी कोलाबरेशन वर्क लिखेंगे बहन अपने आपने एक राइटर थी जिनका नाम है डोरो थी वर्क वर्क ठीक है इन दोनों के साथ ब्रिश्टोल नाम की जगा पर इनकी मुलाकात हुई और ये सब लोग आपस में फ्रेंट बन गए अब फ्रेंट की लिख बढ़ती ही जा रही है वह सारे लिट्रेरी फीगर्स हैं जिनोंने लिट्रेक्शर में कोई ना कोई कॉंटरिभूशन दिया है ठीक है इसके बाद इनकी मुलाकात मुलाकात होती है रोवर्ड लोवैल से अब रोवर्ड लोवेल जो थे इनकी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा important role पे ले करते हैं ST college की देखो college ने, ST college ने Robert Soudi ने और Robert Lowell ने मिलकर एक decision लिया कि ये एक ऐसी society को बसाएंगे जिसका नाम Panty so crazy होगा, क्या होगा Panty so crazy society उसका नाम रखेंगे अब इसके लिए decide करने की बात थी की इस society को बसाया कहां पर जाए, ठीक है तो अभी तक तो ये तीन लोग थे इस society को बसाने के लिए जिनका idea था Robert Lowell, Coleridge और Robert Soudi इन तीनों के अलावा इसमें कुछ और लोग एड़ हुए जैसे की सबसे पहले एड़ हुई Robert Lowell की पतनी Mary Freaker Mary Freaker सबसे पहले एड़ हुई अब Mary Freaker ने सोचा कि मैं अपनी बहन को भी इनको इसमें एड़ कर लेती हूँ तो Mary Freaker अपनी बहन सारा और एड़ित Freaker को भी इस गुरूप में ले आई तो कुल मिलाकर 6 लोग हो गए जो पैंटी सो क्रेसी नाम की जगा को बसाना चाहते थे ठीक है अब इस जगा को बसाने के लिए इन्हें ये जगा इस्थापित तो नहीं कर पाए मतलब जगा तो ये डिसाइड नहीं कर पाए लेकिन एक फाइदा इन लोगों को इससे हुआ Robert Lowell की साधी ओ लेडी मेरी फ्रीकर से थी लेकिन इसी बीच हमारे poet ST College जो है उन्होंने सारा फ्रीकर से साधी कर ली सारा फ्रीकर से साधी कर ली अब कुछ लोगों को ये confusion होता है कि सारा फ्रीकर जो है इनकी वाइफ नहीं है सारा हचंसन इनकी वाइफ है जो William Wordsworth की साली है तो मैं उनको किलियर कर देता हूँ नहीं सारा फ्रीकर ही इनकी वाइफ का नाम है सारा हचंसन नहीं है दोनों बिलकुल आपस में नाम सेम है ठीक है लेकिन सरनेम अलग है तो आप confused ना हुएगा तो ST College ने सारा के साधी कर ली और बची अव एडित तो एडित को लपक लिया किसने Robert Sauden ने Robert Sauden ने एडित फ्रीकर के साथ साधी कर ली तो सब के घर बस गए बस ये society पैंटी सो क्रेशी नहीं बस पाई आगे बढ़ते हैं अब ये साधी जो College की सारा के साथ हो गई थी ये unhappy probe हुई चोथे बच्चे को इन्हों ने जनम दिया था तो ये धीरे धीरे करके आपस में separation की तरफ चल दिये और ये finally separate हो गए ठीक है दोनों अलग हो गए अब जो Robert Lowell है इन्हों ने क्या किया एक और अच्छा काम किया ST College और Robert Sauden के लिए Robert Sauden और ST College को इन्हों ने एक इनसान से मिलाया जिसका नाम है जोसफ कोटल ये इनसान जो है ST College के लिए और साउदे के लिए क्या बने patron बने patron किसे कहते हैं जो किसी भी writer को sponsor करे या उनकी financially help करे जो उनके works को publish करा सके ठीक है तो ये इनसे मिले थे इसके अलावा जो lowell थे इनकी 1796 में death हो गई और इनकी death के दोरान पर जो college थे वहीं पर present थे right बढ़ते हैं आगे I hope यहां तक की information आपको बिल्कुल समझ में आ रही होगी step by step आपको इसनकी biography समझाता हुआ चलाओं अब 1796 में ही इन्हों उने अपना first volume of poem जो है उसको publish करा दिया उसका नाम है poems on various subject poems on various subject स्टी कोलिज ने publish कराया था इसके अंदर चार poem तो ऐसी थी जो चार्ल्स लेम ने लिखी थी और उसके अलावा रोबर्ट साओदे ने लिखी थी और इनकी अपनी भी poems इसके अंदर थी ठीक है poems on various subject के अंदर इनकी अपनी poems भी थी इसके अलावा 1796 में ही ही privately printed sonnets कुछ sonnets को publish कराया अब इसमें भी बाकी authors की sonnets को इन्होंने include किया जैसे कि चार्ल्स लेम की sonnets को Charles Lloyd की sonnets को और साउदे और अपने आपकी खुद की sonnets को publish कराया ठीक है इन्होंने privately इनको publish करा दिया था दो और collection आप लोगों के सामने आगे आगे बढ़ते है इसके अलावा college ने एक plan बनाया कि ये क्या करेंगे एक journal को publish कराएगे और ऐसा करने की वज़े थी कि इनके उपर जो newspaper text लगता है वो उससे ये बचने की कोशिस कर रहे थे और इस journal का पहला edition या पहली बार जो ये publish हुआ था वो March 1796 में हुआ था ठीक है जी अब बात करते हैं 1797 की 1797 में क्या हुआ था तो ST College ने एक कुबला खान poem को लिखा ये बहुत ही important poem है ST College को इसको ध्यान लखना और ये रीवरी में लिखी गई एक poem है अब ये इनसान दिन में सपना देखे उसके उपर poem को लिखा गया है यहाँ पर लिखा है न a vision in a dream या फिर a fragment इसको कहा जाता है ठीक है मतलब ये College सपना देख रहे थे दिन के टाइम पे ही और वो सपना किस्त में देख रहे थे भाई opium के नसे में मतलब कि उन्होंने अफीम लिया हुआ था नसे में थे और वो सपना देख रहे थे क्या है तो वहाँ पर unfinished भी अगर option होगा तो कुबला खान जो है इनकी unfinished poems में से एक है राइट बढ़ते हैं आगे तो देखो भाई इसके अलावा 1798 में ST College ने The Rhyme of the Ancient Mariner नाम गी जो इनकी longest poem में से एक है उसको लिखा और ये poem बहुत ही बढ़िया है जो Lyrical Ballets के first edition में publish कराई गई थी अब ये Lyrical Ballets क्या है आओ समझ लेते हैं देखो 1798 में 1798 में Lyrical Ballets का एक first collection आया था और ये collection William Wordsworth और ST College ने मिलकर लिखा था इस collection के अंदर total 23 poems थी जिसमें से 23 poems थी 23 poems थी जिसमें से William Wordsworth ने तो 19 poems को लिखा था और ST College ने 4 poems को दिया था ठीक है लेकिन जो ST College की 4 poems थी ये William Wordsworth की 19 poems पर भारी पड़ गई और उनमें से सबसे दमदार poem थी The Rime of the Ancient Mariner ये बहुत ही अच्छी poem है जो Lyrical Ballads के साथ Publish कराई गई थी आप जब ये Lyrical Ballads 1798 में Publish हुआ था तो इसके Publication के साथ ही हम Romantic Age का स्टार्ट भी मानते हैं तो Romantic Age को किस-किस ने स्टार्ट किया था William Wordsworth और ST College ने स्टार्ट किया था With the Publication of Lyrical Ballads अब बढ़ते हैं आगे देखो 16 September 1798 में College और Wordsworth ने एक टूर किया और ये टूर था जर्मनी का ठीक है ये जर्मनी घोमने के लिए चले गए और वहाँ पर जाकर इन्होंने बहुत सारी चीजों को देखा College ने तो वहाँ के Towns को घोमा और वहाँ की Universities को घोमा बहुत ही अच्छी तरह से एनिलाइज किया और जहां से भी जो चीज ये कैप्चर कर सकते थे अपने Literature के Works के लिए वो इन्होंने कैप्चर की अब बात करते हैं 1799 की Colridge और Wordsworth दोनों जब जर्मनी में थे तो इन्होंने Thomas Hutchinson के यहां पर उनके Farmhouse पर रुकने का फैंसला लिया अब इससे पहले College अपनी Wife से सेपरेट हो ही चुके थे है ना लगबग हो ही चुके थे लेकिन पहले से ही वो अपनी Wife को प्यार नहीं करते थे जो सारा Freaker थी उससे प्यार नहीं करते थे अब इस Farmhouse पर जो Thomas Hutchinson का Farmhouse है उस पर इनकी मुलाकात होती है सारा Hutchinson से ठीक है जिसका Confusion इनकी Wife के रूप में लोगों के सामने रखा जाता है तो सारा Hutchinson के लिए इन्होंने एक Love नाम की Poem को लिखा और इस Love Poem को इन्होंने Dedicate किया है सारा Hutchinson को ठीक है जी आगे बढ़ते हैं अब ये Love Poem जो है जब एक दूसरे Romantic Poet John Keats ने पढ़ी तो इनके उपर इसने बहुत ज़्यादा Influence किया इस Poem ने Inspiration इस Poem से John Keats को मिली और इसी को पढ़कर इन्होंने अपनी एक Poem को लिखा Label Dame Sense Mercy ठीक है इस Poem को मैं आप लोगों को YouTube पर पढ़ा चुका हूँ अगर आप इसे देखना चाते हैं तो इसको देख सकते हैं ये Poem जो है Love Poem से ST College की Love Poem से Inspirations ही मिली थी जोन कीट्स को इसे लिखने की जिसकी वज़े से वो इस Poem को बहुती अच्छी तरह से लिख पाए अब बात करते हैं 1804 की देखो ST College की तवियत खराब रहती थी ये आप सभी लोगों को पता चल चुका है और ST College इस दर्द से थोड़ा सा रिलेक्स पाने के लिए ओपियम का नसा करते थे और इसके बाद इनोंने क्या सोचा कि मैं थोड़ा Climate Change के लिए Travel करना स्टार्ट करता हूँ क्या पता मेरी तवियत में थोड़ा सुदार जाए तो इनोंने Sicily और Malta जैसी जगापर Travel करना स्टार्ट कर दिया वहाँ पर ये दो बार 1807 और 1808 में वहाँ पर चले गए ठीक है फिर से एक बार वहाँ पर चले गए और उसके वहाँ पर जाने की वज़े से क्या थी कि इनको थोड़ा सा Climate की वज़े से इनकी Body में होने वाला जो Pain है वो सायद कम हो जाए और इनकी जो Health है उसमें थोड़ा सा Improvement इनको देखने के लिए मिल जाए लेकिन ये अपना नसा का जो नसा जो था ओपियम करना सा मतलब अफीम करना सा उसे continue करते रहते थे ताकि इनकी Body में जो दर्द है इनके ओपर हावी ना हो लेकिन ये जो दवा के रूप में ओपियम को ले रहे थे अभी तक ये इसके Addicted हो चुके थे पूरी तरह से अभी ओपियम के बिना भी नहीं रह पाते थे ठीक है तो इनका ये ओपियम के बिना तो नहीं रह पाते थे कुछ समय के बाद इन्होंने William Wordsworth से अलग होने का फैसला किया अब मैं आपको एक लोग एक चीज़ और बता देता हूँ William Wordsworth ने जब Lyrical Ballads को Lyrical Ballads को पब्लिस कराया था तो जिसके अंदर First Edition के अंदर चार पोयम ST College ने लिखी थी तो ST College ने क्या कहा था कि जब Preface आएगा यानि कि जो इसका Second Edition आएगा तो मैं उसमें Contribute करूँगा लेकिन Wordsworth ने इस बात के लिए इंकार कर दिया था तो इस बात से थोड़ा सा नाराज हुए लेकिन लड़ाई नहीं हुई थी लेकिन 1810 में William Wordsworth और ST College दोनों separate हो गए दोनों अलग हो गए इसके बात की कहानी को समझते हैं कि जो इसके बात की कहानी है कि 1810 से लेकर और 1820 तक मतलब लगबख 10 साल तक ST College ने कुछ Lectures की Series of Lectures दिया मतलब उनोंने बहुत सारे Lectures दिये और ये Lectures किस पे थे Shakespeare और Milton के वरक पे थे है ना इनोंने कुछ वरक्स के ओपर कुछ Lectures दिये हैं जो Shakespeare और Milton के वरक्स पर Lectures थे अब बात करते हैं अप्रेल 1816 की अप्रेल 1816 की बात करते हैं उस समय पर College की तबियत और विगरती जा रही थी और उसका अब कारण थोड़ा बदलता जा रहा था इसका कारान बन रहा था कि इनकी जो एक Opium लेने की Addiction थी वो बढ़ती ही जा रही थी जिसकी वज़े से इनकी Condition बहुत खराब होती जा रही थी तो ये फिर एक Physician के पास गए और उस Physician का नाम था James Gilman इनके पास गए Gilman ने इनको Treatment दिया और जिसकी वज़े से इनकी तवियत में थोड़ा सुधार आया लेकिन थोड़ा ही सुधार आया ये ठीक नहीं हो पाए अब Gilman के House में रहते हुए ही इन्होंने अपना एक बहुत ही खुबसूरत वर्क Biography Literaryा को Complete किया और जो 1817 में Publish कराया गया था ठीक है अगर हम स्टी कोलरीज को एक Literary Critic के रूप में चानते हैं तो ये Biography Literaryा इनका Best Work में से एक आता है बढ़ते हैं आगे देखो ये कोलरीज जो है कोलरीज की Death कहां पर हो गई थी Highgate नाम की जगा है लंडन में 25 जुलाई 1834 में इनकी Death हो गई थी तो अभी आगे बढ़ते हैं इनकी Death हो गई इसका मतलब ये नहीं है इनकी Biography खतम हो गई कुछ इनके Important Work को अभी डिसकस करना बाकी है कि कौन कौन से Work स्टी कोलरीज को आपके पढ़ने चाहिए आपको अब आपने एक Term सुना होगा Lake Poets इसको हम Lake Poets के अलावा Lake School के नाम से भी जानते है ठीक है Lake School भी इस Term को हम कहते है आप इस Term के अंदर यानि के इस Phrase के अंदर किस को रखा जाता है तो सबसे पहले William Wordsworth इसमें आते हैं Lake Poets में William Wordsworth को रखा जाता है दूसरा ST College को रखा जाता है और तीसरा Rover Saudet को रखा जाता है अब ये Term भाई दिया किस ने था ये देख लेते हैं ये Term किस ने दिया था इस Term को देने वाले कौन थे Francis Jeffrey नाम का एक बंदा था ये भी एक अच्छे Critic थे इनों ने इस Term को दिया था और किस में दिया था एक मैगजीन के अंदर दिया था The Edinburgh Review ये एक मैगजीन है जो 1817 में इस Term को दिया गया था अई होप यहां तक आपको सारी चीजे समझ में आ रही हैं बढ़ते हैं आगे आप देखो Literary Theory में अगर S.T. College का नाम अच्छा रखा जाता है तो उसका मेन वज़े है इनका वर्क बाइग्राफिया लिट्रेरिया बाइग्राफिया लिट्रेरिया में इन्हों ने वर्षवर्थ की Theory of Poetry को Criticize किया है इस वर्क को 1817 में पब्लिस कराए गया था किसके दौरा S.T. College के दौरा ठीक है जब ये Opium का अपना इलाज करा रहे थे उसी दौरान इस वर्क को पब्लिस कराए गया था अब बाइग्राफिया लिट्रेरिया जो है इन्होंने सबसे पहले सोचा था कि एक Sort Preface होगा Sort Preface होगा to a collection of his poems इनकी poems का एक collection आने वाला था जिस तरह से Lyrical Ballads का 23 poem का collection था तो इन्होंने सोचा मैं भी उसी तरह का collection निकालूंगा ठीक है और इन्होंने जो Sibline Leaves नाम का collection चाथ था जो 18-17 में ही इनका आना था तो उसी के इन्होंने Preface बनाने की कोशिस की थी Biographia Literary को और Biographia Literary देखते ही देखते अपने आप में expand होता चला गया क्योंकि ST College इसको लिखते ही जा रहे थे अब ये टू वोलियम में एक ओटो बाइग्राफिकल एक तरह से वर्क बन गया इसके अंदर ST College ने अपने Memoir को लिखा है अब ये Memoir क्या होता है मैं आपको पढ़ा चुका हूँ Memoir एक ऐसा Literary Device है जैसे कि आप Biography या ओटो बाइग्राफिक को पढ़ते हैं ये थोड़ा सा अलग है उनसे Memoir क्या होता है जिसमें राइटर अपनी लाइफ के कुछ Important event या किसी दूसरे की लाइफ के कुछ Important moment को डिसकस करता है जिन की वज़े से उनकी लाइफ में बदलाव आया है उसके अलावा इन्होंने फिलोस्फी रिलिजियनल लिटरी थियोरी को भी Biography या लिटरीरिया के अंदर दिया है अब इसको लिखने के इन्हें Influence कहां से मिली तो इसको इसे बहुत ज़्यादा Influence हुए थे जर्मन Criticism से जिसकी वज़े से ये बहुत अच्छे से इस Biography लिटरीरिया को लिख पाए और Biography लिटरीरिया की वज़े से ये ST College बहुत ज़्यादा Famous हुए राइट बढ़ते हैं आगे चलिए तो ये Important Work में से सबसे Biography लिटरीया Important था लेकिन एक इन्होंने Poem लिखी to William Wordsworth ठीक है ये Poem का नाम है ध्यानकना ये Writer भी है William Wordsworth लेकिन एक Poem ऐसी है जो इन्होंने William Wordsworth को address की थी ये Poem Samuel Taylor College ने लिखी है और 1807 में इसे publish कराया गया है ठीक है अब ये क्यों लिखी ST College ने क्यों लिखी इसके पीछे की वज़े जान लिजे देखिए आप लोगों को पता होगा कि William Wordsworth ने एक बहुत ही बढ़िया वर्क लिखा है जो उनका Autobiographical वर्क है और उसका नाम है Prelude अब ये Prelude नाम जो दिया है William Wordsworth की वाइफ Mary Hutchinson ने दिया है लेकिन इससे पहले जब सुरुवात की थी Wordsworth ने इस वर्क बिल्यूट को लिखने की तो इसका नाम था Poem to College क्या नाम था Poem to College ये नाम दिया था इसका टाइटल नहीं दिया था लेकिन ये इसे कहते थे ये Official नाम नहीं है लेकिन इसी नाम से ये बुलाते थे मतलब की ये Poem जो है किसको Dedicate होने वाली है College को Dedicate होने वाली है अब इस Poem तो College को या प्रिल्यूट को William Wordsworth ने 1798 में लिखना स्टार्ट किया था और 1805 में इसको Complete कर दिया था और इसको पढ़ने के लिए इन्होंने 1806 में किसको दिया था ST College को दिया था ST College ने इसे पढ़ा तो इन्हें लगा कि मुझे भी Wordsworth की Response करना चाहिए इस Poem के Response में मुझे भी कुछ लिखना चाहिए तो प्रिल्यूट के Response में William Wordsworth की जो प्रिल्यूट थी उसके Response में ST College ने तो विल्यूम वर्टसवर्ट पोएम को लिखा था ठीक है ये बात आप ध्यान लगना Important Point है इसके अलाबा आप लोगों के सामने कुछ और Work मैंने लिखे हैं यहाँ पर ये सारे के सारे जो है Important Work है ST College के ये आपको पढ़ने चाहिए ST College के ये Work है जैसे की Rhyme of the Mansioned Ancient Mariner है कुबला खान है, किस्टी बैल है, लव है, दरोस है, दसाय है, तुसारा है ये बहुत काफी Important Work है ST College के अगर मुझे टाइम मिला तो Definitely इन Poems को मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा ST College के बारे में आपके एक्जाम के लिए इतनी information काफी रहेगी ठीक है, मिलते हैं अगरे lecture में तब तक के लिए जैहेंद